तो फ्रेंड्स यह वाली मिठाई बहुती टेस्टी बनते मैंने पहले भी बनाया है बच्चों को बड़ों को सबको बहुती पसंद आने वाली मिठाई बहुती जटपड बनते और यगिन मानिया कर एक बर आपने बना लिया तो इसको अब दुबारा जरूर बनाएंगे तो यहां सबसे पहले लों हम दूद्स यह मैंने फूल क्रीम दूद्स लिया है आप इसकी जग है 2-3 दिन की मिलाए के डाल सकते हैं तो यहां अच्छे से इसको बालने के लिए हम रख देंगे सूजी दालेंगे 2-3 चमज ज्यादा सूजिया इसक्छोंडी कंलबना सूजी डा लगाता चलाते हdert को ऊबार लिए सुझी आप देख सकते हैं काफी अच्छी से पकाना चलाते हुए तो यहां कहा rain तो यहां अधर हम डालेंगे मिल्क पाऊडर तो यहां एक कप मैं मिल्क टाल घसाई डाले यहां फिर आफ मलाई आप आप कम पाउडर आप सकते हैं बहुत हैं ऑच्छी मिठाइ बनती है तो यहाँ मैंने एक कप मिलग दाल में और इसको भी पहले अछछे से उजी के साथ हो जाता है तो यहां milk powder को मैं अच्छे से सूजी के साथ mix कर लिया है देख सकते हैं काफी देर-देर करके काफी अच्छे सी गाड़ी हो रही है और इसका टेक्सिर भी देख सकते हैं कितना अच्छा है इसका टेक्षर आया तो इसी के साथ हम डालेंगे इसमें आदा कप नारियल का पाउडर जो डेसिकेटिड कोकोनेट पोलते वही डालेंगे और अब इसको भी डालके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह मिठाई बहुत ही टेस्टी बनने वाली है आप जरूर बना कर गए देखी इस चला के पकाया है है मिल्क पाउडर ही अच्छे से मिक्स हो छुका साथ मैं जो नारियल डाला वह 33 चीजह बहूत ही आच्छे से पक्चुक एसे के शाथ नाट आती साथ में जो भी हमार तले पे लगता है तो हलका सा लगेगा नहीं हम इसमें दो चम्मच देशी घी का यूज किया है और घी डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और घी डालते यह बहुत ही अच्छे से इस पैन को छोड़ देता बिल्कुल यह मिठाई अलग जाना था उसको वह हम अच्छे से पोच लिया है तो यहां अभी हम डालेंगे इसके अंदर मिठा तो मिठेमिए ंफ्रेंस मैं डाल लिए तो यहां मैं एक अप गुर्ड नाल यों तो मैं थोड़ा मिठा इसके अंदर कमी डाल यह आप मैं स्ट्रेस्ट करूंगा आपको कि आप डेड़ कप मिठा इसके अंदर जरू डाले क्योंकि गुड़ थोड़ा सा कम मिठा होता है तो आप गुड़ की मात्रा इसमें ज्यादा रखे मिठा की मात्रा आप ज्यादा रखे तो आप डेड़ कप मिठा इसके अंदर जरू डाले तब इसी मिठाई का टेस्ट बहुत अच्छी मिठाई बन कर त्यार होती है तो यह हैं इसको लगाता हैं चला लेंगे फैद यह болws हमने क्रेश करके डाल HI मैल्ट कर लेंगे तो अंदर गाठे रहे जाती है और अच्छे से इसको जितने थोड़ी गाठे दीख रहे लिए इनको आश्य मिक्स करते जाएंगे बढया से गुड अच्अ को लगातर हम चलाते रहेंगे और नीचे लगने लगते हूं से Sam चोलते हम कर लेंगे तो हमीचों से बिल्गोल रैंगे नहीं से लिखनी लेंगे तो यहां देख सकते हैंे इसने बिल्कुल अच्छ के तो चोट दिया है और मिठंखंया हमें तभी तक पका नहीं जब तक ये पैन को छोड देए पैन में बन घ्यार हो जाती हैं तो यहां देख सकते हैं पैन को इसने काफे अच्छे से छोड़ दिया है मैं 스ेचूला कि साहिता इसको बिल्कुल अच्छे से स्पैचुला की सायता से इसको बिल्कुल अच्छे से दबाते हैं इसको पकार लूँगी तो अच्छे से मैस कर लूँगी तो देख सकते हैं कितने बड़िया से मिठाई हमारी बनकर त्यार है अब इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं और दो मिंट के बाद आप कोई डबा या प्लेट जिसमें भी आप निकालना चाहते हैं बटर पेपर लगा सकते हैं या फिर आप घी लगाके भी इसको पर अराम से दब्बे के ऊपर अराम से इसको निकाल सकते बहुत या सानी से मिठाई निकल जाएगी क्योंकि इसके अंदर हमने मिल्क पाउडर फिर उपार भी डाला है साथ में मलाई भी डाल लिए गी वी डाला है तो इसमें कोई दिकत नहीं होती है अब यसको सेट कर सकते हैं तो यहां मैं स्पैच्वलाग शायता इसको बराबर बराबर कर लिए छार्ट रोप से बराबर कर कर देज़ें बोति आच्छा ताब लगेगी अगर एक बार बना लिया तो आपको बहुत ही पसंद आने वाली मिठाई है तो यहां मैंने इसको अच्छे इसको सेट करके रख दिया है फ्रीज में और अदा गंटे के बाद मैंने इसको निकाल लिया है आपके पास जितना टाइम उतना रख सकते हैं तो ताइम इ इसका पेपर भी निकल जाता है फ्रेंट्स कोई भी दिक्कत नहीं होती वह होती असानी से मिठाई है हमारी बनकर त्यार होती है तो देख सकते हैं इसका पेपर मैंने निकाल लिया है उसका आपको देखने से पता लगया होगा कि कि इतने टेस्टी मिठाई बनी है तो यहा में ने इसको लम्बे लंबे पीश में कट किया है पहले सोच चोकोल काटों दो बर्फिक सेफ लेकिन नहीं मैं सो इसको लंबाई काट रीडिया है और आप मिठाई को एक वार मेरे कैने कटल लगए है हमारे लंबे लंबे पीस बनकर त्यार रहें तो अभी आपको तोड़ दिखाती जो तूटा हुक्षाँ उसी से तोड़ की दिखाती कितनी सोट मिठाई बनी है तो यह देख सकते हैं निकाल लेते प्लेट में तो यह सभी को में इस तरह से प्लेटिंग कर लिय अगर थोड़ी सी आपको पसंद आते तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें और सबस्क्राइब करना ना बुल ले रेशिपी कैसी लगी जरूर बताएं और देखने के लिए फ्रेंड बहुत बहुत धन्यवाद